जोरदार तालियों के साथ स्वागत करिए तालियां मचती रहने चाहिए मौधी जी जिन्दाबाद प्रधान मंत्री जी जिन्दाबाद जोर से तालियों के साथ में उच्सा बनाए रखिए जोरदार स्वागत, प्रधान मंत्री जी का, हमारे भीज आज हमारे देश के प्रधान मंत्री विश्व प्रसित प्रधान मंत्री आदर्णी मोदी जी विराजमान है मोधी जी का जोर जोर स्वागत करते हैं तालियों के साथ में तालिये जोर डर बजाईए जोर दार स्वागत मोधी जी का जोर जोर स्वागत करते हैं तालियों बचती रहनी चाहिए जोर दार तालियों के साथ स्वागत मोधी जी का मौदी मौदी जोरदार स्वागत जोरदार तालिया माननी प्रदाद मत्री जी आपकी इस खास मौजूद की ने यहां हर एक शख्स का दिल खुशियों और उम्मीदों के साथ और नई किरण के साथ भर गया है कश्पीर की आवाम आज आपको सुनने के लिए बेसबरी से इंतार कर रही है आपका तहें दिल से इस्तखबाल है आदरने प्रदान मत्री जी मैं दावत देती हूँ जम्मो कश्पीर के सीनियर बीजेपी लीडर एंड फार्मा डिप्टी चीफ मिनिस्टर और हमारे इलक्शन कमीडी के इंचार्ज डिप्टी चीफ मिनिस्टर जनाब डॉक्टर निर्मल सिंग जी को और साथ में जम्मो कश्पीर के संगणन महमत्री जनाब अशोकॉल साहब को साथ में मेंबर आफ पार्लियमेंट राजी सबा के जनाब घुलाम अली खटाना साहब हमारी में चेर परसन वक्वोट जम्मो कश्पीर डॉक्टर दरक्शा अंद्रावी साहबा हमारे जम्मो कश्पीर के वाइस प्रेसिड़न जनाब सोफी सुफ साहब हमारे हर दिल अजीज आदर्णिय शिरी नरेदर मौदी जी को शौल पना के इस्तक्बाल करें इसके साथ ही मैं दावत देती हूँ हमारी सेटिंड रों में बैठे हमारे सभी एसेंबली कैंडिडेट्स वो आगर के कश्मीरी शिकारा मोदी जी को प्रदान करें जोरदार तालियों के स्वागत स्वागत करें मैं था ड्रों में मैं था ड्रों में बैठे अपने सिनियर लीडर्स को आमंत्रित करती हूँ कि वो आएं और हमारे आदरने प्रदान मंती श्री नरेंद मोदी जी को कश्मीरी समावार देकर इस्तक्बाल करें जोरदार तालियों के साथ में तालियों की अवाज आती रहना चाहिए जोरदार स्वागत तालियों के साथ स्वागत करते रहे तालियां बचती रहना चाहिए इलेक्शन का टाइम है अब मैं अपने खास इस खास मौगे पे गुजारश करती हूँ एक ऐसी सक्षिय से जिनोंने हमेशे जम्मूआ कश्मीर की तरक्वी और खुशाली के लिए काम किया है वो ना सिर्फ ना एक मजबूत राजनितिक नेतरत के रूप में जाने जाते हैं बलकि उनकी विचारों ने यहां की तरक्वी को नई दाट डिरेक्शन दी है आएए मैं अब अमंत्रित करती हूँ हमारे दीश तश्रीफ हर्मा हमारे डिप्ट्री हमारे उप मंत्री डॉक्तर निर्मा सिंग जी वो आएं और अपने खुसूसी कुछ प्रदाय मंत्री जी श्री नरेदर मोदी जी के स्वागत में अपने विचार पेश करें डॉक्तर निर्मा सिंग जी बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्तर निर्मा सिंग जी दुनिया के सबसे लोग प्रेनेता हमारे अधरनिया प्रदान मंत्री श्रदेद निरेदर भाई मोदी जी मंच पर उपस्ते कश्मीर घाटी के भारती जन्ता पार्टी के सभी उमीदबार अन्य सिंग नेता और मेरे सामने बैठी कश्मीर घाटी के कोने कोने से आई बहुत बड़ी तेदात में मारे भाई और बहनों मैं सबसे पहले प्रदान मंत्री जी का अभार प्रगट करना चाहूँगा शुक्रिया दा करना चाहूँगा कि उन्होंने जम्मु कश्मीर भारती जन्ता पार्टी के निमंत्रन को सभीकार करके इन विधान सभा चुनावों में कश्मीर में आके हम लोगों को अशिर देने का सभीकार किया और हमारा मार्ग दर्शन करने का सभीकार किया भाई और भेनों मैं ये बताना चाहूंगा कि सिर्फ 2024 में परधान मंद्री जी का ये तीसरा दौरा है पहले वो मार्च में आए फिर 21 जून को जब योगा डे था तब आए और हमें मालूम है कि तब हजारों क्रोर रुपे के जो डिवल्मेंट प्रोजेक्स थे उनकी सौगाच जमु कश्मीर को मिली कश्मीर को मिली मैं परधान मंद्री जी का धन्यवाद करना चाहूंगा बाई और भेनों ये प्रधान मंद्री जी का पहला राए नितिक दोरा है और ये दोरा और भी ज़्यदा महत पूर्ण हो जाता है कि आप जब जमु कश्मीर में भार्तिय जन्ता पार्टी अपने बल्बूते के उपर सरकार बुनाने का हमने तेख किया है और उस समय आप हमें अशीर बात देने के लिए आए हैं तो पिछले 76 सालों में यहां अलगावबाद के कारण जहां तीस सालों में अग्डरबाद के कारण जो जमु कश्मीर में अफरा तफ्री हुई जहां खून भा उस जमु कश्मीर को फिर से तरकी तामीर आमन शांती के रास्ते पूर लाने के लिए केंदर में परधान मंतरी नरेज भाई मोदी जी के लेतिव वाली सरकार और जमु कश्मीर में आने वाले समय में बंडे वाली सरकार ये डवल इंजन की सरकार ही इसको जो है तरकी और तामीर रोजगार के रास्ते पर ला सकती है भाई और भेनो अगर देश में सबसे ज़्यादा बोले बारा जो नारा है वो है बोदी है तो मुम्किन है भाई और भेनो ये नारा जमु कश्मीर में बहुत ही स्टीक ताउर पर जो है मुम्किन हो पाया है हमने कभी सोचा नहीं था सप्ड़े पर नहीं सोचा था कि जमु कश्मीर में यहाँ पर 75 फीसदी उग्रबाद की घट्राओं में कमी आएगी हमारे बच्चे बच्चियां स्कूल में कालेज में बेखाफ जाएंगे यहाँ पर कोई बंद की काल नहीं होगी और बाजार खुले रहेंगे जमु कश्मीर में बीडी सी डीडी सी और पंचायद के लेक्शन होंगे और नई लीडिशिप उभरेगी 60% के लोगवग लोग लोग सवा में जो है बोट डालेंगे और कल सौथ कश्मीर में आपने देखा बहुत बड़ी उत्साहा के साथ लगवग 60% से हूपर लोग बोट डाले और सिर्फ 2023 में सवा दो कोड़ टूरिस्ट यहां पर आएंगे अधरनिय प्रधान मंत्री जी यह तबी संबभ हो पाया है क्योंकि आप इस देश के अधरनिय प्रधान मंत्री हैं इसलिए तबी यह मुम्किन हो पाया है आपका जो लक्ष है सबका साथ सबका विकास सबका और सबका प्रियास अगर यह कहीं जो है यहां पर जो है संबभ हो पाया तो जमू कश्मीर में संबभ हो पाया है मैं आपके बीच में और लोगों के बीच में जला तेप नहीं रुपता हुआ मैं आपसे एक बार फिर आपका अभार परगड़ करना चाहूंगा कि आप इस लुटे पड़े जमू कश्मीर को उजड़े जमू कश्मीर को जिस परकार से आप जो है त्रक की तामीर के उपर ला रहे हैं आपका हमेशा हमेशीर बाद जो है मिलता रहेगा यही नहीं शब् ऐसे ही उत्सा बढ़ाए रखिएगा वो लीडर जो देश को मंजिल दिखाता है हर दिल में नए सपने जगाता है उसी की रहनुमाई में आज ये कारवा चला है कश्मीर की धर्ती पे उम्मीदों का सवेरा खिला है मैं अपने आदर्निय प्रधार मंत्री नरेंद मोधी जी से गुजारिश करती हूँ कि वो हमारे इस सभा को अपने बेकिम्ष्टी अलफाज से एड्रेस करें प्रधार मंत्री मोधी जी आप जोड़नार तालियों से स्वागत करिएगा जिनके सुनने के लिए हम बेकरार हैं आज हमारे बीच में हमारे प्रधार मंत्री मोधी जी है थैंक यू म्यानिन सार्णे कशीर बायंता बेनन चूम्योन सेठा सेठा नमस्कार क्या हाल चाल जो आज इतनी बड़ी तादाद में आप आए हैं नवजवानों का इस जुस्सा बुजुर्गों के आखों में शांति का संदेश और इतनी बड़ी मात्रा में मात्नाए बहने ये नया कश्मीर है हम सब का मकसद जम्मु कश्मीर की तेज तरक्की है जम्मु कश्मीर की तेज तरक्की का जज़वा और बुलंद करने का पैगाम के साथ मैं आज आपके बीच आया हूँ मैं देख रहा हूँ आज मेरे कश्मीर के भाई भेन खुशाम दीद पीएम कह रहे हैं मैं भी तो तहे दिल से उनका शुक्रिया अदा करता हूँ साथियों जम्मु कश्मीर में इस वक्त जमुरियत का तवहार चल रहा है कल ही यहाँ साथ जिलों में पहले दोर की वोटिंग शुड़ू हुई पहली बार दस्द गर्दी के साय के बिना यह वोटिंग हुई हम सभी के लिए यह बहुत खुशी की बात है गर्व की बात है कि इतनी बड़ी तादाद मैं लोग वोटिंग के लिए अपने घरों से बाहर निकले युवा हो महलाए हो बुजूर्ग हो सभी ने खूले मन से वोटिंग की किस्तवाण मैं 80% से ज्यादा वोटिंग डोडा मैं 71% से ज्यादा वोटिंग रामबन मैं 70% से ज्यादा वोटिंग कुलगाव मैं 62% से ज्यादा वोटिंग अनेक सीटों पर पिछली बार की वोटिंग के रिकॉर्ड तुट गए है ये नया इतिहास बना है ये नया इतिहास आपने रचा है ये नया इतिहास जमु कश्मीर के लोगों ने रचा है ये दिखाता है कि जमु कश्मीर के लोगों की एस्पिरेशन्स नई उच्चाई पर है आज दुनिया देख रही है कि कैसे जमु कश्मीर के लोग भारत के लोग तंत्र को मजबूत कर रहे हैं इसके लिए मैं जमु कश्मीर के अवाम को मुबारक बात देता हूँ साथियों कुछ दिन पहले जब मैं जमु कश्मीर आया था तो कहा था कि जमु कश्मीर की बरबादी के लिए तीन खांदान जिम्मेदार है और तब से दिल्ली से लेकर जमु कश्मीर तक ये लोग बौक लाये हुए है इन तीन खांदानों को लगता है कि इन पर कोई कैसे सवाल उठा सकता है इन तीन खांदानों को लगता है जैसे तैसे कुर्षी पर कबजा जमाना और फिर आप सब को लूटना ये इनका पैदाईशी हक है जमु कश्मीर की अवाम को उनके जायज हक से महरूम रखना ही इनका सियासी एजेंडा रहा है इन्होंने जमु कश्मीर को सिर्फ तसदूत यानि डार और इंतशार यानि अराजकता ही दी है लेकिन अब जमु कश्मीर इन तीन खांदानों में के सिकंज में रहने वाला नहीं है अब यहां का हमारा नवजवान इनको चैलेंड कर रहा है जिन नवजवानों के इनों ने आगे नहीं बढ़ने दिया वही इन नवजवान इनके खिलाप मैदान में उतर आये है साथियों इन तीन खांदानों के राजवे जमु कश्मीर के नवजवानों ने जो भोगा है जो तकलीप सही है वो अक्सर बाहर नहीं आ पाता आज वादी का जो नवजवान बीस पटिस तीस साल का है उन में से कई पढ़ाई लिखाई से महरूम रह गए बहुत सारे ऐसे हैं जिनको दसवी बारवी या कॉले तक पहुंचने में देश के बाकी बच्चों से जादा साल लगे यह इसलिए नहीं हुआ कि जमो कश्मीर के हमारे नवजवान फेल हुए बलकि यह इसलिए हुआ क्योंकि कॉंग्रेस, एंसी और पीड़ीपी के तीन खांदान फेल हुए थे इन्होंने अपनी सियासी दुकान चलाने के लिए दहाईयों तर नफरत का सामान बेचा है कश्मीर में जो स्कूल जलाए गए वो आग भी इनके नफरत के बाजार में ही बिक्ती थी यह लोग नए स्कूल नहीं बनाते थे और जो स्कूल थे यह लोग उनके आग के हवाले करने वालों को शेह देते थे आपको वक्त नियाद करिये जो स्कूल कॉलेज बज गए वहां भी कई कई महिनों तक पड़ाई नहीं हो पाती थी हमारे नौजवान स्कूल कॉलेज से बहार थे पड़ाई से दूर थे और ये तीन खामदान उनके हाथों में पत्थर थमा कर खुश रहते थे इन लोगों ने अपने फाइदे के लिए हमारे बच्चों का फ्यूचर उनका मुस्तग बिल बर्बाद किया हैं साथियों जम्मु कश्मीर को टैरर से दहसत गर्दी से आजहात कराना जम्मु कश्मीर के खिलाप साजीज करने वाली हर ताकत को हराना यहां के नवजवानों को यही पर रोजगार के मौके दिलाना यह मोदी का इरादा है मोदी का वादा है हमारी एक और पिड़ी को एक और नस्ले को इन तीन खांदानों के हाथों में तबाह नहीं होने दूँगा इसलिए यहां अमन की बहाली के लिए मैं पूरी इमांदारी से जुटा हूँ आज देखिए पूरे जमु कश्मीर में स्कूल कॉलेज आराम से चल रहे हैं बच्चों के हाथ में पत्थर नहीं बलकी पैन है किताबे हैं लेप्टॉप है आज स्कूलों में आग लगने की खबरे नहीं आती आज यहां नए स्कूल, नए कॉलेज, एम्स, मेडिकल कॉलेज, आई आई टी ये बनने की खबरे आ रही है मैं चाहता हूँ कि हमारे बच्चे पड़े लिखे और जादा काबिल बने उनके लिए यही पर नए मौके बने साथियों, ये हम कैसे कर रहे हैं मैं सिर्फ बीते पांच साल का हिसाब आपको देता हूँ यहां करीब पच्चास हजार बच्चे साथियों इस बात थे, मुझे भारी संतोस है इसलिए मैं बड़े गर्व के साथ कहना चाहता हूँ यहां पर पच्चास हजार बच्चे ऐसे थे जिनका स्कूल छुट गया था जिनकी पड़ाई छुट गई थी उन बच्चों का क्या कसूर था उनका कोई कसूर नहीं था मोदी ने इन पच्चास हजार बच्चों का फिर से स्कूल में दाखिला कराया यहां पंदरा हजार स्कूलों में प्री प्राइमरी क्लासे शुरू की गई इनमें आज देड़ लाग से जादा हमारे बच्चे पड़ रहे हैं आज यहां करीब धाई सो स्कूलों को पी एम स्कूल्स में अफगेड किया जा रहा है यहांने एक डिगरी कॉलेज इंजिनियरिंग और पॉलिक टेगरी की कॉलेज बने है अवंति पुरा में एक बन रहा है इन पांच सालों में यहां मेडिकल की करीब ग्यारा सो नई सीट जोड़ी गई है नरसिंग में भी पंदरा सो और पैरा मेडिकल में भी सोला सो से जादा नई सीटे जोड़ी गई है अब मेरे जम्मु कश्मीर का नवजवान मजबूर नहीं रहा वो मोदी सरकार में मजबूत हो रहा है मुझे खुसी है कि जम्मु कश्मीर बीजेपी ने भी नवजवानों के रोजगार के लिए भी बड़े ऐलान किये है बच्चों का स्कील डेवलप्मेंट हो बीना धांदली के काबिल लोगों को सरकारी नोकरी मिलें ये सारे काम बीजेपी यहां पूरे करके दिखाएगी साथियों यहां के तीन खांदानों ने जमूरियत और कश्मिरियत दोनों को रोंदा है कुचला है आप याद किजिए अस्षी की दहाई में इन्होंने यहां क्या किया था इन्होंने जम्मू कश्मीर की सियासत को अपनी जागीर समझ रखा था यह अपने खांदान के सिवाए दूसरे किसी को आगे आने ही नहीं देना चाहते वरना पंचायत बीडीसी और डीडीसी के एलेक्षन को इन्होंने क्यों रोका इनको लगता था कि इससे नए लोग सियासत में उभरेंगे ऐसे लोग जो इनके खांदानी निजाम को चैलेंग करेंगे इनकी इस खुदगर्जी का नितिजा क्या हुआ यहाँ नव जवानों में जमूरियत से भरोसा कम होता गया उनको लगता था कि वोट डाले आ ना डाले आना तो इनी तिन खांदानों को है आप जरा याद कीजिए कीन हाला तो में इलेक्षन होते थे शाम पांच छे बजे के बाद सारी केंपेंट बंध हो जाती थी डोर टू डोर मिलना जुलना संभव नहीं था और कॉंग्रेस, NCP, PDP ये तीन खांदान इस्षे खुश रहते थे आपके हक, हुकुक छीन करिये लोग मौज में रहते थे पहले के उन हालातों से अलग, अब कितना कुछ बदल गया है आज देर रात तक केंपेंट हो रही है, आज लोग जमूरियत को सेलिब्रेट कर रहे है यहां के युवा में भरोसा जागा है, कि उनका वोट, उनका जमूरी हक ही सही बदलाव ला सकता है साथियों, जमूरियत को लेकर यही आस, यही उमीद, बड़ी काम्यादभी की तरफ ले जाने वाली पहली सीड़ी है आज देखिए, यहां जो एजाज हसन जैसे हमारे नवज़वान है वे इन खांदानी पार्टियों को चलेंज कर रहे हैं और जब यह लोग एजाज हसन जैसे नवज़वानों को गालिया देते हैं तब साफ होता है कि ग्रास रूट डेमोक्रिसी से यह तीन खांदान कितने डरे हुए हैं साथ्यों यहां पमित्र हज्रब्बल है चरारे शरीफ है जामिय मज्जीद है ख्वाजा नक्षबन साहिब जर्गा जैसे स्थार है यहां संकराचार्य मंदीर है जेश्ट्रा माता बसी है खीर भवानी है इन तीन खांदानों के राज में हमारी यह पवित्र जगय भी मभूज नहीं थी बीते दसकों में यहां फिल्मों की शुटिंग बंद हो गई थी यहां सिनेमा हॉल पर भी ताला लग गया था एक दौर था जब लाल चौक पर आना यहां तिरंगा फाराना जान जोखिम में डालने वाला काम था बर्सों तक यहां लोग लाल चौक में आने से डरते थे लिकिन अब तस्वीर बदल गई है सिनेगर के बाजारों में अब इद और दिवाली दोनों की रोनत देखने को मिलती है तीन दहाईयों के बाद अब जाकर यहां मुरुम का जुलुस निकल पाया है अब लाल चौक बाजार में बेर शाम तक चहल पहल रहती है यहां बच्चे खेलते हैं यहां बेज दुनिया से ड्रकोर्ट ट्रिस्ट आ रहे हैं रिक्ष्णा वो टैक्सी से लेकर दुकान धाबी और सिकारे वाले तक हर कोई शांती से अपनी रोजी रोटी कमा रहा है यह अमनों अमान यह साजगार यह महोर यह काम किस ने किया है यह काम मोदिन नहीं यह काम सब कुछ आपने किया है जम्मू कश्मीर के लोगों ने किया है साथ्यों कश्मीर यत को सींचने में उसको आगेड़ बनाने में हमारे कश्मीरी पंडितों की बहुत बड़ी भूमिका रही है लेकिन तीन खांदानों की खुद गुर्ज सियासत ने कश्मीरी हुंदूओं को भी अपने घर से बेगर कर दिया हमारे सीख परिवारों पर जुल्ब होए ये तीन खांदार उनके लोग यहां कश्मीरी हिंदों पर होने वाले हमारे कश्मीरी सीख बाइब्यनों पर होने वाले हर जुन्म के भागिदार बने रहे कॉंग्रेस, एनसी, पीडिपी ने सीर्फ और सिर्फ पटवारा किया लेकिन बीजेपी सबको जोड रही है हम दिल और दिल्ली की दुरी मिटा रहे है आज देखिए कश्मीर बाइदी रेल से जुड रही है इसे सेब किसान को दूसरे फल सब्जी किसानों को फाइदा होगा आपकी फसल कम लागत में देश के बड़े बाजारों तक पहुच पाएगी कनेक्टिविटी बड़ेने से टूरिजम सेक्टर को बड़ा फाइदा होगा यहाँ नए कार खाने नई फैक्टरिया नए कारोबार शुरू होगे साथियों आज दुनिया जम्मु कश्मीर में बदलते हालात को देख कर खुश है यहाँ जी ट्वेंटी का इतना बड़ा इवेंट हुआ दुनिया भर से लोग यहाँ आए यहाँ जब स्पोर्ट्स कारों की रेस हुई तब मैं देख रहा था यहाँ के लोग खुश्यों से भरे हुए थे आज खेलो इंडिया विंटर गेम्स यहाँ होते हैं देख भर से खिलाड़ी यहाँ आते हैं या इंटरनेशनल योगा डे इसका सेलिब्रेशन होता है यही तो कश्मीरियत है जो बाहे फ़ला कर सब को वेलकम करती है लेकिन साथियों यह खांदानी पार्टियां क्या कर रही हैं यह कहती हैं यह वो पुराना दौर वापस लाना चाहते हैं पिछले 35 सालों में कश्मीर करीब तीन हजार दीन बंद रहा 35 साल में तीन हजार दीन बंद यानि 35 साल में से आठ साल बंद में ही गुजर गए जबकि पिछले 5 साल में आठ गंटे भी कश्मीर बंद नहीं हुआ यह आपने किया है यह आपका क्रेडिट है अब आप मुझे पताईए कि आप चाहते हैं कि वो पुराना दे दिन फिर लोटे क्या आप चाहते हैं कि फिर हड़ताले हो फिर खुन खराबा हो क्या आप चाहते हैं कि फिर हमारी बेटियों के कमजोड तबके के हक मारे जाए यह चाहते हैं कि फिर स्कुल जलाए जाए यह चाहते हैं फिर सिनेमा हॉल बंद हो यह चाहते हैं यह फिर कारोबार ठप हो यह चाहते हैं कि नौकरियों में फिर पहले जैसी धंदली हो साथियों जम्मु कश्मीर में हम सिर्पर सरफ विकास को तेज तरक्की पर फोकस करते हुए काम कर रहे हैं आज यहां बच्चों के लिए प्लेग्राउंड बने हैं यह नया हब्बा कदल पूल नए रंग रूप में सामने आए जीरो ब्रीच और अब्दुला ब्रीच गांदर बल में वाइल ब्रीच डल लेक और जेलम के इर्दगिर्द की सुन्दर ता स्रीनगर की सड़कों पर दोड़ती इलेक्रिक बसे चका चक पोलो व्यू मार्केट आज चारों तरफ जो यह नया पना रहा है जो खुबसूरती बढ़ रही है यह सारे काम पहले भी हो सकते थे लेकिन आज जो इट जो पत्थर आपके रोड आपके घर आपकी इमारत में बनाने में लग रहे हैं उनसे पहले कुछ लोगों ने आलिशान महल बनते थे शाथियों नेशनल कॉंफरेंस पीडीपी और कॉंग्रेसपा के पास बताने के लिए काम नहीं सिर्फ और सिर्फ नाकामिया है नाकामिया इन लोगों ने कश्पीर को सिवाए बरबादी के और कुछ नहीं दिया जब कि बीजेपी गरीब किसान नवजवान और महलाए सब के लिए बहुत बड़े इरादों के साथ इलेक्शन में उतरे हैं यहां बीजेपी सरकार बनेगी तो किसानों के खाते में छे हजार से बढ़ा कर दस हजार रुपिय हर साल जमा होंगे कि यहां बनने वाली बीजेपी सरकार हर परिवार की सबसे बुजुर्ग महिला के खाते में हर साल अठारा हजार रुपिय जमा करेगी कि आज जम्मूश कश्बीर के हर परिवार के पाथ पांच लाग तक मुप्त इलाज की सुविदा है यहां बीजेपी सरकार बनी तो साथ लाग रुपिय तक मुप्त इलाज मिलेगा बीते सालों में हाँ गरीबों को हजारों गर मिले है अब दिल्ली की केंदर सरकार यहां 24 गंटे बिजली और वो भी मुप्त बिजली देने के लिए काम कर रही है यह मुप्त बिजली के लिए पी एम सुर्यगार मुप्त बिजली स्कीम चल रही है चट पर सोलर प्रांट लगाने के लिए करीब असी हजार रुपिये सेंटर की सरकार हर परिवार को दे रही है हर परिवार को असी हजार इस योजना से जुड़े हर परिवार को सालवे करीब पच्चीस हजार रुपिये की बचत होगी साथियों मुझे जानकारी मिली है कि कश्मीर के गव्राव कश्मीर के गव्राव कश्मीर के पहले IAS अजिकारियों में से एक स्रिमान महमद शफीप पंडिजी का कल रात इंतकाल हो गया रिटार्मेंट के बाद भी वो समाज के हित में लगातार काम करते रहे गम की इस गड़ी में हम सभी की दुआएं उनके परिवार के साथ है साथियों बीजेपी जो कहती है वो सो परसेंट पूरा करती है हमने देश के संसद में कहा है कि जम्मु कश्पीर फिर से स्ट्रेट बनेगा और बीजेपी ही इस कमिटमेंट को पूरा करेगी लिहाजा मेरी आप से अपील है 25 सितंबर को बोटिंग के सारे रेकोर्ड तूटने चाहिए सारे रेकोर्ड तोड़ोगे ना भारी मत्दान करोगे ना इतिहास में नाम नर्ज कराओगे ना आप बीजेपी को जरूर मोका दें बीजेपी के कैंडिडेट जमुरियत के लिए अमन के लिए कुशाली के लिए आपके बीच में है जो उम्मीद्वार है उनसे मेरी प्रांसना इदर आगे आजाए जो तुनाव लड़ रहे है कि मैं एक मिनिट इन लोगों के बीच जाके फिर आ करके अपना बाचन आगे करता हूं कि मैं एक लड़ है साथ योग आप यहाँ केसर उगाते हैं जापरान उगाते हैं स्री नंगर को क्यूलिप गार्डन के लिए भी जाना जाता है कमल का फोल इवस्खुप सुरत गुल्दस्ते की शान में चार चांद ही लगाएगा आप सभी यहां इतनी वड़ी तादाल मैं उच्छा उमंग के साथ जुड़े मैं आप सभी का बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद कर दो कर दो